हाई फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे चानल पजलिंग फिजिक्स पर आज हम पढ़ने जा रहे हैं Newton's Laws of Motion मतलब के Newton के motion के तीन laws और Inertial Frames और साथ ही हम solve करेंगे कुछ numericals भी तो चलिए शुरू करते हैं हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चानल पजलिंग फिजिक्स पर और पिछली वीडियो में हमने देखा था कि Classical Mechanics क्या है उसके Limitations क्या है उसके Applications क्या है और इस बार हम Actuary Classical Mechanics शुरू करने जा रहे हैं और Classical Mechanics का एक बड़ा पार्ट है Newtonian Mechanics और Newtonian Mechanics के स्टार्टिंग कहा से होती है Newton Laws of Motion से So hence we are starting with Newton Laws of Motion और साथ ही पढ़ेंगे Reference Frames के बारे में ठीक है तो Newton's Laws of Motion कितने है भई टीन है तो पहला है Law of Inertia दूसरा है Law of Force और तीसरा है Law of Action Reaction आप सोच रहे होंगे यह पेड़ वगेरा क्या निकल के रखा है तो मैंने सोचा अब Newton जी के बात चल रही है उनके Laws की बात चल रही है तो थोड़ा पेड़ वीडियात कर लिया जाए तो बस निकाल दिया लेकिन ऐसे नहीं निकाला है Reason है भई कुछ तो यह जो Laws है Newton के यह दिये गए है चार Basic Terms का यूज करके या फिर चार Fundamental Contities का यूज करके जिनको आप बहुत अच्छी से रिफाइन नहीं कर सकते हो तो वो चार Fundamental Terms या Fundamental Contities कौन सी है आए देखते है वो चार Fundamental Contities है Space, Time, Force और Mass यह चार जो चीज़े है इनके Terms में दिये गए Newton के तेन लॉज ठीक है तो आएए जानते हैं इन चार चीज़ों को तो Newton के जो लॉज बने है जैसे मैंने अभी कहा है आपको कि इन चार के Terms में बने है तो सबसे पहले आता है Space अब Space क्या है Space is one of the Fundamental quantities obvious space is a fundamental quantity है जिसको पकड़ के हम लोग बहुत सारे जीज़े बताते रहते हैं बनाते रहते हैं आगे आगे examples में आपको समझ जाएगा मेरे sentence का मेनिंग ठीक है तो इसके बारे में और क्या बोल सकते है इट कैन नोट को defined वाया other quantities other quantities को पकड़ किया आप space को कभी भी define नहीं कर पाओगे क्योंकि space की definition क्या दो गया इससे जदा fundamental कहा जाओगे और at least classical mechanics में तो नहीं जा सकते बाई और यह explain कैसे हो सकता है measurements के जरीए जैसे कि आप कोई object coordinate system में पकड़ लेते हो या फिर कोई object है उससे relate करने वाली coordinate system consider करते हो और फिर देते हो उसका position vector अब जैसे हमने कोई ball ले ली इसका position हमने कही एक coordinate sorry coordinate system consider कर ली x y और z तो आपको जब इसकी position देनी हो तो आप कुछ इस तरह से देते हो x i plus y j plus z के तो इस तरह से किसी coordinate vector को देखिए ऐसे vectors की addition, subtraction या algebra करके आप space को major तो कर सकते हो लेकिन आप space को define नहीं कर सकते हो ठीक है देनाता है time तो time भी एक fundamental universal parameter है और एक book में time की definition कुछ इस तरह से दी है time is what happens when nothing else happens time कोई ऐसे चीज है कि कुछ हो रहा है तो उस वक्त और कुछ नहीं हो रहा है तो वो जो specific moment है वो specific क्या बोल सकते है वो specific जो moment ही कह सकते है तो वो जो time है उसे time बोलते है बस time को time ही बोलते है दिन आगी क्या है आगी है मास मास क्या है it is resistance to being escalated escalation को resistance इसे मास क्या है सकते है यह बहुत ही basic definition हो गई है और मास जो होता है वो weight को proportional होता है क्योंकि भाई हमें पता है कि हम weight को कुछ इस तरह से लेते हैं जबकि हम G को gravitational escalation जानते है तो यह तो constant होता है तो weight और mass कैसे हुए proportional हुए तो mass यह quantity क्या कही है weight और mass proportional कहे है और then lastly आया force तो अगर force को informally कुछ कहना है क्या force क्या है ऐसे ही कुछ बताना है तो किसी चिज़ को push करना या pull करना अरे आजा भाई इतना भी friction मत बता किसी चिज़ को push करना या pull करना यह हुई force और और एक definition दे सकते है mass of object times escalation अब यह जो definition है यह हम आराम से दिखेंगे बस अभी इतना जान लेजिए कि जो force की direction होती है वो escalation की direction में होती है ठीक है अब यह जो last के दो sentences है इसका explanation आपको वीडियो में ही आगे मिल जाएगा तो दोस्तो हमने चार basic fundamental quantities दो दिख ली जो थी space, time, force और mass इनके basis पे और फिर इनके terms में Newton के laws है तो वो क्या है कौन से है देखते है चलिए तो Newton का first law क्या है law of inertia भी इसे कहते है न्यूटन के first law को ही law of inertia कहते है और law क्या कहते है मतलब law को तो law of inertia कहते है लेकिन वो क्या कहता है तो वो कहता है in absence of force a particle moves with constant velocity अगर force ना हो तो particle के velocity कैसे रहेगी constant रहेगी हम एक बार सारे statements पढ़ लेते हैं फिर आगे मैं explain कर देती हूँ अब ये statement थोड़ा पहचान का लगता होगा अगर आप 9th या 10th के बच्चे हो तो आपको अच्छे से पहचान में आता होगा और आप बड़े हो तो फिर तो बहुत सी बार पढ़ा होगा in absence of force a stationary particle remains stationary and a moving particle continues to move unchanging speed in same direction ठीक है और third statement मैंने लिख रखा है a body continues to be in state of rest or state of linear motion unless and until it is acted upon by any external unbalanced force ठीक है तो first statement को देखते है कि particle moves with constant velocity जब force ना हो तो भाई अगर किसी particle पे force ना लगाए तो वो constant velocity से move करता है अब यह constant velocity 0 भी हो सकती है तो इसी लिए अगर कोई particle stationary है क्या है अगर कोई particle stationary है तो इसका मतलब क्या है उसकी velocity 0 है अब आप जब तक force apply नहीं करोगी तब तक velocity change नहीं होगी जो भी velocity होगी उसी constant velocity से move करेगा अब इसकी velocity 0 है तो यह क्यों move करेगा नहीं move करेगा तो अगर वो particle एक जगा पे stationary है तो वो stationary ही रहेगा और अगर उसकी कुछ velocity है x y z जो भी velocity है और आप अगर force apply नहीं कर रहे हो तो वो यह velocity continue रहेगी और उसकी motion continue रहेगी ठीक है अब और आगे दिखते है कि इसमें भी same बताया है कि particle stationary रहेगा और moving particle continue move करेगा बट unchanging speed in same direction अब भाई यह बात तो समझ में आगे कि speed change करनी नहीं है क्योंकि speed change करनी है तो velocity change हो जाएगी ठीक है और velocity तब तक change नहीं होगी जब तक आप force अपलाएं नहीं करोगे लेकिन मुझे एक बात बताईए velocity जो है यह vector quantity है यह scalar quantity है अब यह से velocity यह vector quantity है हम बार देकर लिखते हैं ना भाई और book में bold आता है ठीक है तो यह vector quantity है तो इसको change होने को दो चीज़े लगेगी एक तो इसका magnitude और दूसरा लगेगा इसका direction अगर आपकी object या फिर आपका object या आपका object है पकड़ लो यह कुछ इस तरह से same speed से जा रहा है इसी direction में तो इसके velocity change नहीं होगी लेकिन यही बंदा अगर ऐसे घूम के जा रहा है तो इसके direction तबही change हो रही है भले ही speed सेम है इधर जा रहा है तो 5 meter per second में जा रहा है sorry second बहुत कम हो गया न per hour कर लेते हैं 5 meter आराम से चल रहा है और इधर भी 5 meter per hour से ही जा रहा है तो speed के से यह बंदे की same है जबकि उसकी direction change हो गई है तो speed से में direction change हो गई है velocity change होगी या नहीं होगी तो force apply हुआ है या नहीं होना ही चाहिए तो बोलना बस इतना है कि अगर force apply नहीं होता है तो direction भी change नहीं होगी वो linear motion में उसकी जैसी भी motion है उसमें continue रहेगा वो circular motion कभी लेगा नहीं वो direction change करेगा नहीं तो बस वही third statement में है यह मैंने अलग लग जगा से लिए होए 3 statements है जो की बात को और clear करते है ठीक है आई अब समझते है second law को the time rate of change of momentum is proportional to the impressed force जो momentum का time के साथ जैसे भी momentum change हो रहा है यह किसके proportional है जो भी force apply हो रहा है उसके proportional अगर with time momentum increase हो रहा है इसका मतलब force भी increase हो रहा है और with time अगर momentum decrease हो रहा है तो force भी decrease हो रहा है ठीक है आगे और एक definition दी है for any particle of mass m the net force on the particle is always equal to the mass times the particles acceleration किसी particle के लिए जिसका mass m हो और उसपे अगर f force apply होता है किसी particle का mass क्या हो m हो और उसपे force क्या अपला होता है f ठीक है तो ऐसे particle में f क्या होगा अब force apply हो रहा है तो obvious है यह कुछ नो कुछ motion में आएगा क्योंकि force apply होआ तो state change हो गई stationary की motion में आ गई या फिर motion के stationary में आ सकती है तो हम consider करते कि motion में आएगी motion में आने के बाद उसको कुछ नो कुछ velocity होगी साथ में acceleration भी होगा तो इसका जो भी acceleration है उससे अगर mass से multiply करें तो आपको क्या मिलता है force मिलता है अभी इतना ही समझ लीजे इसे मैं अच्छे से explain कर दूंगी बस यहाँ पर इतनी बात ध्यान रखिए कि f equals to ma होता है और acceleration क्या है rate of change of velocity that's why we have written is dv by dt अब m को अंदर ले सकते है क्योंकि अभी हमने m को constant ले रखा है हम लोग relativity नहीं पढ़ रहे है हम लोग classical mechanics पढ़ रहे है तो classical mechanics में हम mask कैसे consider करते है constant consider करते है relativity में definitely वो change होता है लेकिन classical mechanics में mask को constant consider करते है so हम लोग इसे आराम से अंदर ले सकते है और mv क्या होता है p होता है तो यह जो दोनों दे रखे हैं यह same है f equals to ma और f equals to dp by dt और f equals to dmv by dt यह सारे equal है और यह जो चीज़ है यह जब आप numerical solve करोंगे उसमें use होगी अब देखते हैं Newton का तीसरा law जिसका नाम है law of action reaction यह फिर law of action and reaction तो क्या है law every action there is always equal and opposite reaction हर action को उसके ही equal magnitude की और opposite direction की reaction होती है तो third law का दूसरा statement दिखते है वो है when two particles exert forces upon each other जब दो particles एक दूसरे पर force exert करते हैं या फिर force लगाते हैं इस forces are अब इन दोन पार्टिकल के forces कैसे होते हैं तो equally magnitude होते है उनका magnitude जो है वो equal होता है उनकी direction जो होती है वो opposite होती है और वो parallel होते है उस line के जो उन दोन पार्टिकल को join करती है सपोस्थ दो पार्टिकल से यह F1 अप्लाई कर रहा है और यह F2 ठीक है तो इनके जो forces होंगे वो equal magnitude के होंगे अब magnitude मतलब क्या है तो simply यह समझ लीजिए कि आपकी कोई quantity है उसकी numerical value उसकी जो number में value होती है उसका मतलब होता है magnitude कि अगर पार्टिकल A 5 newton का force apply कर रहा है तो पार्टिकल B भी 5 newton का ही force apply कर रहा है ठीक है तो F1 किस पर apply कर रहा है sorry A किस पर apply कर रहा है B पे तो उसकी direction क्या होगी इस तरह से ठीक है और अगर B apply कर रहा है तो उसकी किस पर apply कर रहा है A पे तो उसकी direction ऐसी होगी तो हुई न opposite direction magnitude तो सेम था इनका 5 newton लेकिन direction क्या हुई opposite हुई और साथ में ये जो folses है ऐसे थूड़ी नकि b का force इधर जाएगा और a का इधर जाएगा ना वो आमने समने खड़े तो इनका जो force है वो इस line में है फिर इस line के parallel act करेगा मतलब कि उस line के parallel होगा जो उन दोनो को जूड रही है अगे देखते हैं बस simply और एक बार वही दिया है if object 1 exert a force f21 on object 2 2 उपे 1 के वज़े से force लग रहा है then object 2 always दूसरो object भी क्या करेगा exert a reaction force f21 on object 1 given by f12 is equals to f21 अब equals to के बाद minus sign इसलिए दिया है कि magnitude से तो यह सेम है लेकिन डायरेक्शन से यह opposite है और आपको जैसे कि पता है force यह वेक्टर कॉंटिटी है that's why हमने उपर बार लिया है ठीक है